वंदे मातरम। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग Class 11th का geography का जितने भी इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड क्वेश्चन है जो कि Class 11th के बोर्ड Exam में बार बार रिपीट होते हैं, उन्हीं सभी क्वेश्चन को आज की इस वीडियो के माध्यम से कवर करेंगे। ठीक है, तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा आपसे एक ही रिक्वेस्ट रहेगा दोस्तों कि आप इस वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देखेगा। आप दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें या ना करें दोस्तों, लेकिन वीडियो को लास्ट तक जरूर देखेगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन आपके बोर्ड Exam में हूबहू पूछे जाएंगे। ठीक है, इसलिए आप मैं चाहता हूँ दोस्तों कि आपका एक बार रिवीजन हो जाए ताकि आपको बोर्ड Exam में एक भी क्वेश्चन गलत ना हो, क्योंकि दोस्तों यदि आप क्वेश्चन को पढ़े रहेंगे तो आप आसानी से भी किसी भी क्वेश्चन का आंसर कर पाएंगे। ठीक है, लेकिन दोस्तों उसके लिए आपको क्वेश्चन को पढ़ना पड़ेगा, और यदि आप क्वेश्चन को नहीं पढ़िएगा दोस्तों और आपके बोर्ड Exam में क्वेश्चन पूछ देगा तो लगने लगेगा पता नहीं क्वेश्चन कहाँ से आया। इसलिए दोस्तों आपको एक बार रिवीजन के उद्देश्य से हर एक प्रश्न को पढ़ लेना है ताकि आपका कोई भी बोर्ड Exam में कोई भी गलत क्वेश्चन गलत ना हो। ठीक है, तो चलिए टाइम को वेस्ट न करते हुए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और पहला क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि इनमें से किस राज्य से कर्क रेखा गुजरता है। दोस्तों कई बार बोर्ड Exam में क्वेश्चन पूछा जाता है कि इनमें से कौन सा राज्य से कर्क रेखा गुजरता है, और कई बार पूछा जाता है कि इनमें से कौन सा राज्य से कर्क रेखा नहीं गुजरता। ठीक है, तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, भारत में टोटल आठ ऐसे राज्य हैं जिनसे कर्क रेखा गुजरता है। ये कौन कौन से राज्य दोस्तों? तो गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। ये टोटल आठ राज्य हैं जिससे होकर के दोस्तों कर्क रेखा गुजरता है। ठीक है, तो यहाँ पे क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया कि इनमें से कौन सा राज्य जहाँ से कर्क रेखा गुजर गुजरता है दोस्तों? तो उत्तर प्रदेश से भी नहीं गुजरता, बिहार से भी नहीं गुजरता है, उड़ीसा भी से भी नहीं गुजरता है, यानी झारखंड से होकर के दोस्तों कर्क रेखा गुजरता है। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये आपको याद रखना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों आपके बोर्ड Exam के लिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में से किस लक्षण को भौतिक लक्षण कहा जाता है। यानी आपको बताना इनमें से कौन सा लक्षण है जिसे भौतिक लक्षण कहा जाता है, बंदरगाह, मैदान, सड़कें या फिर जल उद्यान। तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मैदान जो है दोस्तों यह भौतिक लक्षणों के अंतर्गत आता है, यानी option number B right answer हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न क्या पूछा गया है कि निम्नलिखित में से पृथ्वी के किस भाग में घनत्व सर्वाधिक होता है। दोस्तों पृथ्वी की बात करें तो इसे टोटल तीन भागों में बांटा गया, आप सभी को पता पता होगा दोस्तों, भूपर्पटी, मेंटल और कोर। ठीक है, भूपर्पटी, मेंटल, कोर। तो सबसे अधिक घनत्व की बात करें तो सबसे अधिक घनत्व कहाँ पर होता है दोस्तों? तो आंतरिक क्रोड। ठीक है, ये जो आंतरिक क्रोड है दोस्तों यहाँ पर सबसे अधिक घनत्व होता है, यानी option number D right answer होगा आंतरिक क्रोड। जी हाँ दोस्तों, आंतरिक क्रोड में सबसे अधिक घनत्व होता है। कई बार दोस्तों यहाँ से बहुत सारे Exam में क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि जो भूपर्पटी और मेंटल और कोर है दोस्तों इसमें कौन सा तत्व की प्रधानता सबसे अधिक होती है। ठीक है, तो दोस्तों भूपर्पटी में देखा जाए तो सबसे अधिक सियाल, ठीक है, सियाल यानी सिलिका और मैग्नीशियम सबसे अधिक पाया जाता है। वहीं दोस्तों मेंटल में बात करें तो सीमा, ठीक है, एस I am ए, यानी एस आई से हो जाएगा सिलिका और एम ए से मैग्नीशियम। ठीक है, और यदि आप कोर में पूछा जाए तो निकेल और लोहा सबसे अधिक पाया जाता है। ठीक है, ये आपको याद रखना है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि चंदन वन किस तरह के वन के उदाहरण है? दोस्तों ये जो चंदन वन है ये इनमें से कौन से वन के उदाहरणों में से एक है? तो चंदन वन की बात करें तो ये पर्णपाती वन है, यानी ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि विश्व का सबसे गहरा महासागर कौन सा? दोस्तों विश्व में सबसे अधिक गहरा महासागर पूछा जाए तो प्रशांत महासागर जो कि विश्व का सबसे गहरा महासागर है, यानी ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। यदि आपसे क्वेश्चन में पूछा जाए विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है दोस्तों, तो प्रशांत महासागर जो है ये सबसे बड़ा महासागर है। उस यदि आपसे क्वेश्चन में पूछा जाए कि विश्व का सबसे छोटा महासागर कौन सा है, तो सबसे छोटा जो है दोस्तों ये आर्कटिक महासागर है, ये भी आपको याद रखना, ठीक है। प्रशांत महासागर के बाद देखें क्षेत्र सबसे बड़ा में तो ये जो अंटार्कटिक महासागर है ये दूसरे स्थान पर आता है, हिंद महासागर थर्ड स्थान पर आता है, ये जो आर्कटिक है ये सबसे छोटा महासागर में है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है कि भूगोल पृथ्वी पर, अगला क्वेश्चन आपसे क्या पूछेगा दोस्तों कि भूगोल पृथ्वी पर क्षेत्रीय विभिन्नताओं के वितरण तथा व्याख्या से संबंधित है, यह परिभाषा किसके द्वारा दिया गया था? तो दोस्तों ये जो परिभाषा दिया गया था ये किसके द्वारा दिया गया था, इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखिएगा, ठीक है। दोस्तों ये जो भूगोल जो है ये पृथ्वी पर क्षेत्रीय विभिन्नताओं का वर्णन एवं वितरण का व्याख्या करता है, ये कथन किसने कहा था, इसका आंसर क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि उत्तरी गोलार्धों में पवनों का बाएं ओर विक्षेपण होना होता है। दोस्तों ये उत्तरी गोलार्धों में पवन जो बाएं ओर मुड़ते इसका मुख्य कारण क्या है, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है, ठीक है। तो सेवेंथ का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये, पृथ्वी के घूर्णन गति के कारण दोस्तों उत्तरी गोलार्ध में ये जो पवने होते ये बाएं ओर मुड़ जाते, यानी ऑप्शन नंबर ये राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि तितली किस प्राकृतिक आपदा से संबंधित है? दोस्तों ये तितली है ये किस प्राकृतिक आपदा से संबंधित है? बाढ़, चक्रवात, भूकंप या फिर ज्वालामुखी। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी, चक्रवात से। जी हाँ दोस्तों, जो तितली है ये किस प्राकृतिक आपदा से संबंधित है? तो चक्रवात से, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भारत में मृदा के ऊपरी परत ह्रास का मुख्य कारण क्या है? दोस्तों भारत में देखा जाए तो ये जो मृदा है इसकी ऊपरी परत परत का ह्रास का मुख्य कारण क्या है? तो वायु अपरदन, ठीक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे ये राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आपदा प्रबंधन के अंतर्गत है। दोस्तों जो आपदा प्रबंधन है इसके अंतर्गत क्या आता है? तो आपदा प्रबंधन की बात करें तो इसके अंतर्गत निवारण भी आता है, पुनर्निर्माण भी आता है और पुनर्वास भी आता है। तो इनमें से सभी राइट आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन डी सही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर भारत के मैदान में चलने वाली शुष्क और गर्म पवनें कहलाती है। दोस्तों ये जो उत्तर भारत के मैदान में ये जो शुष्क और गर्म पवनें चलती इसे क्या कहा जाता है? तो इसे लू कहा जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ये राइट आंसर हो जाएगा लू, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों आपके बोर्ड एग्जाम्स के लिए।
अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया कि चंद्रमा उपग्रह है। दोस्तों ये चंद्रमा है ये कौन सा ग्रह का उपग्रह है? तो आप सभी को पता होना चाहिए दोस्तों कि चंद्रमा जो है ये पृथ्वी का उपग्रह है, ठीक है। पृथ्वी का उपग्रह क्या है दोस्तों? तो चंद्रमा, ठीक है, ये आपको याद रखना, ठीक है। दोस्तों ग्रहों से भी बहुत सारे आपके बोर्ड Exam में क्वेश्चन पूछा जाता है। यदि आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह कौन सा दोस्तों, तो ये जो बुध ग्रह है ये सबसे छोटा ग्रह है, ठीक है। यदि पूछा जाए कि सौर मंडल में टोटल कितने ग्रह हैं, तो आठ ग्रह हैं दोस्तों। सौर मंडल में कौन कौन से ग्रह हैं? तो बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण, ये टोटल आठ आठ ग्रह हैं दोस्तों। यदि क्वेश्चन में पूछा जाए कि लाल ग्रह किसे कहा जाता है, तो ये जो मंगल ग्रह है दोस्तों ये लाल ग्रह कहा जाता है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे आयरन ऑक्साइड की मात्रा सबसे अधिक पाया जाता है, ठीक है। यदि क्वेश्चन में पूछा जाए कि सबसे गर्म ग्रह कौन सा है, तो ये जो शुक्र ग्रह है दोस्तों ये सबसे गर्म ग्रह है, ये भी आपको याद रखना है कि शुक्र ग्रह सबसे गर्म ग्रह है, ठीक है। नीला ग्रह किसे कहा जाता है? तो पृथ्वी को दोस्तों नीला ग्रह कहा जाता है। तो इतने सारे क्वेश्चन और भी क्वेश्चन बहुत सारे बोर्ड Exam में क्वेश्चन पूछे जाते हैं ग्रह से रिलेटिव, ठीक है, ये आपको इतना कम से कम याद रखना, ठीक है। अगला प्रश्न है कि पृथ्वी की परपट्टी और ऊपरी मेंटल मिलकर बनाता है। दोस्तों ये पृथ्वी के भूपर्पटी और ऊपरी मेंटल होता है, ये इस ये दोनों मिलकर क्या बनाते हैं दोस्तों? तो थर्टीन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये स्थल मंडल, ठीक है, ऑप्शन नंबर ये राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि किस मृदा का निर्माण ज्वालामुखी विस्फोट से हुआ है, यानी आपको पता नहीं इनमें से कौन सा मिट्टी है जिसका निर्माण जो है ये ज्वालामुखी के विस्फोट से होता है। तो फोर्टीन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, काली मिट्टी का जो निर्माण होता है दोस्तों ये ज्वालामुखी के विस्फोट से होता है, यानी ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी बंगाल का शोक के नाम से जाना जाता है। दोस्तों कई बार Exam में क्वेश्चन पूछा जाता है कि बंगाल का शोक किस नदी को कहा जाता है, कई बार बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है, ठीक है। तो यदि बंगाल का शोक आपसे पूछा जाए तो दामोदर नदी को दोस्तों बंगाल का शोक कहा जाता है, यानी ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। यदि आपसे क्वेश्चन में पूछा जाए कि बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है, तो ये जो कोसी नदी है दोस्तों इसे बिहार का शोक कहा जाता है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। यदि दोस्तों आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कि झारखंड का शोक, ठीक है दोस्तों ये जो झारखंड राज्य है इस राज्य का शोक किस नदी को कहा जाता है, इसका आंसर आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखिएगा, लिखिएगा, ठीक है, कि झारखंड राज्य का शोक किस नदी को कहा जाता है, ठीक है। मैं देखना चाहता हूँ कितने ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि इस क्वेश्चन का आंसर जानते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि जम्मू और कश्मीर की राजधानी, दोस्तों अभी बात करें वर्तमान समय तो जम्मू और कश्मीर जो है ये राज्य नहीं है दोस्तों। जम्मू कश्मीर क्या दोस्तों, तो अभी वर्तमान समय केंद्र शासित प्रदेश है, लेकिन इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग देखा जाए तो जम्मू कश्मीर की राजधानी क्या हो जाएगा दोस्तों, तो श्रीनगर जो कि जम्मू कश्मीर की राजधानी था, यानी ऑप्शन ये राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि इनमें से किस नदी में मजोली द्वीप स्थित है? दोस्तों आपको पता नहीं इनमें से कौन सा नदी है जहां पर ये जो मजोली द्वीप स्थित है, गंगा, गोदावरी, ब्रह्मपुत्र या फिर सिंधु। तो 17 का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी ब्रह्मपुत्र नदी, जो कि यहाँ पर मजोली द्वीप स्थित है। दोस्तों नदी से भी बहुत सारे क्वेश्चन आपके बोर्ड Exam में पूछे गए। यदि आपसे क्वेश्चन में पूछा जाए कि भारत की सबसे चौड़ी नदी कौन सी, तो ये जो ब्रह्मपुत्र नदी है ये सबसे चौड़ी नदी है, ठीक है। यदि क्वेश्चन में पूछा जाए कि भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी दोस्तों, तो गंगा नदी जो है, जो कि भारत की सबसे लंबी नदी, इस नदी की टोटल लंबाई 2525 किलोमीटर है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। यदि क्वेश्चन में पूछा जाए कि विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी दोस्तों, तो नील नदी जो है यह विश्व की सबसे लंबी नदी है। और विश्व की सबसे चौड़ी नदी पूछा जाए तो अमेजन नदी, नदी जो है दोस्तों यह विश्व की सबसे चौड़ी नदी है, ठीक है। ये इतना आपको याद होना चाहिए, ठीक है। अगला प्रश्न क्या है कि किस अक्षांश पर 21 जून की दोपहर सूर्य की किरणें सीधी पड़ती है? दोस्तों 21 जून को देखा जाए तो कौन सा अक्षांश पर सूर्य की किरणें जो है ये सीधी सीधी पड़ती, तो सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश, यानी कर्क रेखा पर दोस्तों उस दिन सूर्य की किरणें जो है वो सीधी पड़ती है, यानी option number B right answer हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न क्या है कि प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया के दौरान प्रकाश की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड जल के साथ मिलकर क्या बनाता है? तो दोस्तों ये जो जल के साथ मिलकर क्या बनाता है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, option number C right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया दोस्तों कि पर्वतीय वर्षा होती है। दोस्तों ये पर्वतीय वर्षा है, इनमें से कौन सा स्थान पर पर्वतीय वर्षा सबसे अधिक होती है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का ऑप्शन नंबर डी पश्चिमी घाट पर, ठीक है, option number D right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि सूखे का कारण क्या है? दोस्तों सूखा देखा जाए तो सबसे अधिक सूखा का मुख्य कारण क्या है दोस्तों, तो सही आंसर हो जाएगा ट्वेंटी वन का ऑप्शन नंबर डी धरातलीय और भूमिगत जल का अधिक प्रयोग। दोस्तों ये जितने भी धरातलीय जल है और भूमिगत जल है उसका अत्यधिक प्रयोग किया जा रहा है, जिसके कारण सूखाग्रस्त अब वर्तमान समय में सबसे अधिक देखा जाता है दोस्तों। तो ये कारण है इसका मुख्य कारण सूखा का, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी भू आकृति हिमनद के कार्य से संबंधित है? दोस्तों इनमें से कौन सा भू आकृति है जो कि हिम नदी के कार्य से संबंधित है? तो राइट आंसर होगा 22 का ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी सर्क, ठीक है, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि रासायनिक अपक्षय में सम्मिलित है। दोस्तों जो रासायनिक अपक्षय है इसमें किसे सम्मिलित किया गया है? तो 23 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे ये ऑक्सीजन को, ठीक है, ऑप्शन नंबर ये राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि विश्व की सर्वोच्च पर्वत चोटी। दोस्तों यदि आपको पूछा जाए विश्व में सबसे सर्वोच्च चोटी कौन सी दोस्तों, तो माउंट एवरेस्ट जो कि विश्व की सर्वोच्च पर्वत चोटी, ठीक है। इसकी टोटल ऊंचाई की बात करें तो आप सभी को मैंने बताया दोस्तों आठ हज़ार आठ सौ उनचास या फिर आठ हज़ार आठ सौ पचास मीटर इसकी सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है, माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई है।
और यदि आपसे क्वेश्चन में पूछा जाए कि भारत का सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी, तो कंचनजंगा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। कंचनजंगा की बात करें दोस्तों तो इसकी टोटल ऊंचाई कितनी है, तो आठ हज़ार पाँच सौ छियासी मीटर, ठीक है, आठ हज़ार पाँच सौ छियासी मीटर दोस्तों कंचनजंगा की ऊंचाई है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा चट्टान गर्म द्रव के ठंडा होने से बनता है। दोस्तों इनमें से कौन सा चट्टान है जो कि गर्म द्रव के ठंडा होने से बनता है, तो 25 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे ये बेसाल्ट चट्टान, ठीक है, ऑप्शन नंबर ये राइट आंसर हो जाएगा बसाल्ट, ठीक है। अगला क्वेश्चन 26 में क्या पूछा गया है कि जैव विविधता समृद्ध होता है। दोस्तों ये जो जैव विविधता है ये देखा जाए तो सबसे अधिक समृद्ध कहाँ पे होता है, तो 26 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये उष्णकटिबंधीय क्षेत्र, यानी ऑप्शन ये राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि महासागरीय जल के ऊपर एवं नीचे गति किससे संबंधित। दोस्तों महासागर का जो ये जो जल होता है ये ऊपर उठता है तो उसे क्या कहा जाता है, ज्वार, ठीक है, और जब नीचे जाता है तो उसे क्या कहा जाता है, भाटा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर यहाँ पे ये ज्वार, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से वह प्रक्रिया कौन सी है जिसके द्वारा जल द्रव से ठोस में बदल जाती है। दोस्तों इनमें से कौन सी प्रक्रिया है जिसके कारण दोस्तों ये जो जल है ये ठोस में बदलता है, उस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है, तो उसे संघनन संघनन यानी कंडेंसेशन कहा जाता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी राइट आंसर होगा कंडेंसेशन, ठीक है। अगला प्रश्न क्या पूछा गया है कि मानव जीवन के लिए सबसे अधिक महत्वपूर्ण परत कौन सा। दोस्तों मानव जीवन के लिए देखा जाए तो सबसे अधिक परत महत्वपूर्ण परत कौन सा है, तो क्षोभ मंडल जो है दोस्तों ये वायु मानव जीवन के लिए सबसे अधिक महत्वपूर्ण परतों में से एक है। क्षोभ मंडल में बात करें दोस्तों तो यहाँ से भी क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि मौसमी संबंधित जितनी भी मौसम संबंधित घटनाएं होती ये कौन सा मंडल में होता है, तो क्षोभ मंडल में, ठीक है दोस्तों। तो ये भी आपको याद रखना है। यदि क्वेश्चन में पूछा जाए कि वायुयान उड़ाने के लिए सबसे आदर्श मंडल कौन सा माना जाता है, तो समताप मंडल जो है ये सबसे आदर्श मंडल माना जाता है। ये दोनों क्वेश्चन कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि अंडमान और निकोबार को कौन सा जल क्षेत्र अलग करता है। दोस्तों जो अंडमान और निकोबार है इसे कौन सा जल क्षेत्र अलग करता है, तो 10 डिग्री चैनल, ठीक है, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया कि इनमें से कौन सा रूपांतरित चट्टान, दोस्तों आपको बताना है इनमें से कौन सा जो कि एक रूपांतरित चट्टान है, तो हीरा जो है दोस्तों यह एक रूपांतरित चट्टान का उदाहरण, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया दोस्तों कि इनमें से कौन सा ग्रीन हाउस गैस है। दोस्तों इनमें से देखा जाए तो कौन सा ग्रीन हाउस गैस है, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी मीथेन, जो कि एक ग्रीन हाउस गैस है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। और दोस्तों यदि आप इसी तरह और भी यदि आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जानना चाहते हैं तो दोस्तों आप इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे दोस्तों मैंने पार्ट बाय पार्ट वन, ठीक है, सेट वन से लेकर के दोस्तों सेट सेवन तक कंप्लीट सॉल्यूशन करा दिया हूँ। यदि आप उन सभी सेट को एक बार अच्छी प्रकार से पढ़ लेते हैं दोस्तों तो मैं आपको गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि आपका बोर्ड एग्जाम में उससे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। और इसी तरह और यदि आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जानना चाहते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि दोस्तों इस चैनल के माध्यम से उन्हीं सभी क्वेश्चन को कवर कराया जाएगा जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होंगे, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जाएंगे, ठीक है। तो फिर से हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।